आज के समय में ग्राहकों द्वारा रेट्रो लुक वाले स्कूटर्स काफी पसंद किए जा रहे हैं, या फिर ऐसा भी कह सकते हैं कि एक बार फिर से रेट्रो व्हीकल्स का दौर आ गया है। ऐसे में Vespa फिलीपींस में अपने रेट्रो लुक वाले scooter Vespa GTS 300 scooter को लॉन्च कर दिया है और इस Scooter के फीचर्स और कीमत जानने के बाद आप चौंक जाएँगे। तो आइए जानते हैं Vespa के इस नए Scooter के बारे में पूरी जानकारी, लेकिन उससे पहले अगर आप यहाँ नए हैं तो प्लीज आप हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे कोई भी वीडियो मिस ना करें। इंजन की अगर बात की जाए तो Vespa GTS 300 में एक बड़ी पावरफुल मोटर दी गई है और इस Scooter में 278.3 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन दिया गया है, जो कि 23.5 पीएस की पावर और 26 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। सस्पेंशन की अगर बात की जाए तो इस Scooter में फ्रंट में लिंक टाइप सस्पेंशन और रियर में दो शॉक एब्जॉर्बर्स दिए गए हैं। वहीं ब्रेकिंग सिस्टम की अगर बात की जाए तो Vespa GTS 300 में front and rear disc brake के साथ डुअल चैनल एबीएस दिए गए हैं। फीचर्स की अगर बात करें तो नए GTS 300 में 4.3 इंच का कलर टीएफटी इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया गया है। इस कंसोल में ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का फीचर शामिल है, जिसकी मदद से ग्राहक Vespa के मोबाइल ऐप MIA के जरिए अपने स्मार्टफोन को Scooter से कनेक्ट कर सकते हैं और कंसोल स्क्रीन पर टेक्स्ट मैसेज, कॉल जैसी जानकारियां देख सकते हैं। साथ ही ग्राहक बाईं ओर स्विच गियर पर जॉयस्टिक की मदद से नोटिफिकेशन को कंट्रोल कर सकते हैं और या स्क्रीन मेन्यू की मदद से नेविगेट कर सकते हैं। वहीं इस कंसोल में कॉल या प्ले और शफल म्यूजिक करने के लिए वॉइस कमांड का फीचर भी दिया गया है। कीमत की अगर बात की जाए तो इस Scooter की कीमत चार लाख अस्सी हजार फिलीपींस पेसो यानी कि करीब पांच लाख साठ हजार रुपए है। जी हाँ, आपने सही सुना, ये Scooter हार्ले डेविडसन स्ट्रीट 750 से भी महंगा है, जिसकी कीमत करीब पांच लाख तैंतीस हजार रुपए है। ऐसे में भारत में बिकने वाली बाकी स्कूटर्स के मुकाबले इसकी कीमत काफी ज्यादा है और इस Scooter को भारत में लॉन्च करने के बारे में कंपनी ने अभी तक कोई जानकारी नहीं दी है। तो दोस्तों, आप इतना महंगा Scooter खरीदना पसंद करेंगे या नहीं, हमें कमेंट में जरूर बताइए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you very much.